नमस्कार, स्वागत है आपका धोबी घाट पर। मैं हूं अशोक वानखड़े, लेकर आया हूं आपके लिए रविवार स्पेशल। देश आज़ाद होने से आज तक हमारे यहाँ नरेंद्र modi शायद पहले प्रधानमंत्री है जिन्होंने कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस ली नहीं, लेकिन कल एक आश्चर्य देखने को मिला। भाजपा के राष्ट्रीय कार्यालय में अमित शाह प्रेस कॉन्फ्रेंस को एड्रेस करेंगे ऐसा बताया गया था, लेकिन साथ में प्रधानमंत्री भी दिखाई दिए। पूरा देश बड़े उत्साह के साथ देख रहा था कि जिस प्रधानमंत्री पे बार-बार ये आरोप लगते थे कि जिन्होंने कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस ली नहीं, आज अल्टीमेटली वो प्रेस वालों के बीच में आए हैं और प्रेस वालों के सवालों के जवाब देंगे। उसके बाद प्रधानमंत्री ने जब बोलना शुरू किया तब उन्होंने प्रेस वालों से बड़ी आत्मीयता से बात की, कहा कि आप में से बहुत कुछ लोग पुराने भी हैं जिन्हें मैं पहचानता हूँ, कुछ नए हैं जिन्हें मैं नहीं पहचान पा रहा हूँ या नहीं जानता हूँ। हमें लगा अब सवाल जवाब का सिलसिला शुरू होगा। प्रधानमंत्री ने जैसे कि हमेशा वो कहते हैं, फिर इस बार मन की बात कही और जब सवालों की बौछार शुरू हुई तो उन्होंने माइक अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह की तरफ खिसकाया ताकि अमित शाह इसका जवाब दे। आज देश एक अहम सवाल से बहुत परेशान था और है। सवाल है, क्या नाथूराम गोडसे राष्ट्रभक्त है? क्या नाथूराम गोडसे राष्ट्रप्रेमी है? क्या नाथूराम गोडसे का महात्मा गांधी की हत्या करना जायज़ था? ये तमाम सवाल प्रज्ञा ठाकुर के उस वक्तव्य से आते हैं जब उन्होंने कहा कि नाथूराम गोडसे को राष्ट्रद्रोही कहने वाले, हत्यारे कहने वाले लोगों को अपने गरेबां में झांकना होगा, क्योंकि उनसे बढ़िया राष्ट्रप्रेमी और कोई हो नहीं सकता। उसी के साथ अनंत कुमार हेगड़े जैसे कई नेताओं ने उनका समर्थन किया। पूरा देश बड़ा विचलित हुआ। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जो पूरे विश्व में पूजे जाते हैं, अपने ही देश में ऐसे अपमानित हो रहे हैं, और वो भी तब जब देश की बागडोर गुजरात से आए हुए व्यक्ति के हाथ में है, जो महात्मा गांधी का जन्मस्थान था। प्रधानमंत्री ने इसके पहले एक वक्तव्य में इस बात को बेबाक तरीके से कह दिया कि प्रज्ञा ठाकुर ने जो कहा वो बहुत ही घटिया है, उसके बारे में सोच भी नहीं सकता कोई। और उन्होंने माफ़ी मांगी होगी प्रज्ञा ठाकुर ने, लेकिन मैं मन से, अपने दिल से जीवन भर उनको माफ़ नहीं करूँगा। उसके बाद पार्टी ने एक्शन के तौर पे उन्हें नोटिस जारी किया, डिसिप्लिनरी कमेटी के पास मामला सौंप दिया। अभी ये क्या होगा, कब होगा, ये भगवान को पता। लेकिन जो प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि प्रज्ञा ठाकुर को मैं मेरे जीवन में माफ़ नहीं कर सकता, उन्हीं के पास बैठे हुए उन्हीं के पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह कहते हैं प्रज्ञा ठाकुर को हमने इसलिए उम्मीदवार बनाया लोकसभा चुनाव में भोपाल से, वह इसलिए कि हिंदू आतंकवाद जैसे शब्दों का प्रयोग करने के खिलाफ हमारा ये सत्याग्रह था। मुझे दया आती है अमित शाह पर। सत्याग्रह यह शब्द इस विश्व को उन्हीं महात्मा गांधी ने दिया जिनके हत्यारों को भाजपा महिमा मंडित कर रही है। सत्याग्रह यानी सत्य के लिए आग्रह, वो भी अहिंसा के मार्ग से चलते हुए, किसी का मन भी न दुखाए वो अहिंसा है। आप किसी हत्यारों को जायज़ कह के, राष्ट्र प्रेमी कह के महात्मा गांधी की हत्या को जायज़ ठहराते हैं। भाजपा बार बार कहती है कि उनको न्यायपालिका में बहुत विश्वास है, तो नाथूराम गोडसे को देश ने नहीं, इस देश की न्यायपालिका ने महात्मा गांधी की हत्या में दोषी करार करते हुए फांसी की सज़ा दी थी। क्या कोई हत्यारा किसी पॉलिटिकल पार्टी का रोल मॉडल हो सकता है, हीरो हो सकता है? यह समझ के परे है। लेकिन जब सत्ता का सुख भोगना हो तो उसके लिए कुछ भी करना है, तमाम अपनी विचारधारा जब चाहे तब मोड़ लेना है, जिस चाहे तब उस बात पे कॉम्प्रोमाइज़ करना है, ये जब कोई पॉलिटिकल पार्टी तय करती है तो फिर महात्मा गांधी जैसे राष्ट्रपिता के हत्यारे को भी रोल मॉडल मानने की भी गलती वो करती है। हमारे प्रधानमंत्री और हम उनके पार्टी के अध्यक्ष, इन दोनों के बयानों में जो विसंगति है वो कहीं ना कहीं डर लगता है। उस बात लगता है क्या ये विसंगति इसलिए है कि दोनों में कोऑर्डिनेशन नहीं, और दोनों में यदि समन्वय है तो फिर क्या ये सोची समझी प्लानिंग है कि मैं महात्मा गांधी और उनसे प्यार करने वाले तमाम लोगों को सहलाते रहूँगा और आप नाथूराम गोडसे जैसे व्यक्ति को रोल मॉडल बोलने वाले लोगों का साथ दीजिएगा, यानी दोनों हाथ में लड्डू लेके हम घूमेंगे ताकि सत्ता बनी रहे। दुर्भाग्य है, लेकिन इस देश की जनता जानती है, इस देश की जनता अशिक्षित हो सकती है, अज्ञानी नहीं।
जब उनके दिल पे चोट पड़ती है तो उसकी जो आह निकलती है वो उस बटन पे निकलती है जो दबा के वो देश का भविष्य किसके हाथ में सौंपना है ये तय करती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब विदेश जाते हैं और modi modi के नारे लगते हैं तो 135 करोड़ देशवासियों का सीना चौड़ा होता है कि मेरे प्रधानमंत्री का क्या स्वागत होता है विदेश में। लेकिन वैसे ही जब मेरे प्रधानमंत्री मूर्खतापूर्ण बात करते हैं, जब वो कहते हैं कि रडार से छुपने के लिए बादलों का सहारा लेना चाहिए हमारे विमानों को, या फिर ये कहते हैं कि उल्टी तपेली रखने से नाली पे उसमें से गैस लेकर आप चूल्हा जला सकते हो, या जब डिजिटल कैमरा था ही नहीं उस युग में डिजिटल कैमरे से फ़ोटो खींच के ईमेल जब किसी ने सोचा नहीं उस ईमेल से वो भेज देते हैं। जब चार सदियों के अलग-अलग सदियों के जो संत हैं उन्हें इकट्ठा बिठा के चर्चा करवाते हैं तो वाकई जग हँसी होती है। और जब लोग उन पे हंसते हैं तो कहीं ना कहीं हम भी आहत होते हैं। हम आहत इसलिए होते हैं क्योंकि वो हमारे प्रधानमंत्री है, 135 करोड़ देश के मुखिया है। वो मात्र किसी एक के बेटे नहीं, किसी एक के पति नहीं, किसी एक के भाई नहीं, समुच-, समूचा देश उनको अपना मुखिया मानता है। जब ऐसी बातें उनके यहाँ से आती है तो दुख होता है। कुछ लोग कहते हैं कि क्या आप सोचते हो कि प्रधानमंत्री ज्योग्राफी, हिस्ट्री, साइंस इन तमाम विषयों के ज्ञाता होने चाहिए? मैं मानता हूँ कि प्रधानमंत्री को उनका ज्ञाता नहीं होना चाहिए, लेकिन प्रधानमंत्री को कुछ बोलने के पहले ये ज़रूर सोच लेना चाहिए या तहकीकात करनी चाहिए जो मैं बोलने जा रहा हूँ वो सही है या गलत है। कम से कम प्रधानमंत्री के पास इतने लोग तो होते हैं जो उनको ये बताए कि ये सही है या ये गलत है। फैक्चुअल मिस्टेक्स तो ना करे, जो है नहीं उसको बोलोगे तो जगहसाई होगी। हमारे देश में महात्मा गांधी की हत्या हुए कई साल हो गए, लेकिन हमारे देश में रोज़ कहीं ना कहीं महात्मा गांधी की हत्या रोज़ होती है। यह इसलिए होती है क्योंकि हमें अब सिर्फ सत्ता चाहिए। हमारे पे भौतिकवाद इतना हावी हो गया है कि हम महात्मा गांधी के विचारों को कहीं भी बलि देने का प्रयास करते हैं। जब गांधी जी की हत्या हुई तो हमारे देश के तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने एक भाषण दिया था। बहुत इमोशनल होकर उन्होंने कहा था, the light has gone out. उसके मायने थे कि हमें जो प्रकाश देने वाली व्यक्ति थी वही हमारे बीच में नहीं है। बाद में उन्होंने कलेक्ट किया कि लाइट महात्मा गांधी नहीं थे, उनके विचार थे। उनके विचार आज भी हमारे बीच में रहेंगे और इस विचारों के भरोसे हम चलेंगे और यही विचार हमें दशा देगा, दिशा देगा, यही विचार हमारे पथ को प्रकाशमय करेगा। ये उनका मायना था। लेकिन जब महात्मा गांधी के विचारों की रोज़ हत्या हो, होती है तो लगता है महात्मा गांधी पे फिर गोली चलती है।
भारतीय जनता पार्टी का जो कारपोरेट ऑफिस है, हेड ऑफिस, वहाँ जिस हिसाब से भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह साध्वी प्रज्ञा ठाकुर के उम्मीदवारी को डिफेंड कर रहे थे, वहाँ पे फिर महात्मा गांधी एक बार मारे गए। आखिरी फेज का चुनाव आज हो रहा है। सोच समझ के मत दीजिएगा, क्योंकि हमें महात्मा गांधी को रोल मॉडल मानना है, ना कि उनके हत्यारों को। फिर अगले रविवार ऐसे ही किसी विषय को लेकर आपके सामने प्रस्तुत होऊंगा। तब तक खबरों की पीछे की खबर देखने के लिए देखते रहिएगा धोबी घाट।